Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं आपके लिए जो Physics का सैंपल पेपर है उसका डिटेल्ड एनालिसिस। जैसा कि आपने कमेंट सेक्शन में कहा था कि सर डिटेल्ड एनालिसिस लेकर के आओ, तो पूरे सैंपल पेपर का अच्छे से पोस्टमार्टम करने के बाद जो जो सवाल आपके मन में हैं उन सभी सवालों का आपको जवाब मिल जाएगा। जैसे कि आपके मन में होगा कि सर कितने क्वेश्चन जो हैं वो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए, यानी कि जिसमें आपको कोई दिमाग नहीं लगाना, बस जो आपने पढ़ा है उसको टिक करके चले आना है। कितने क्वेश्चन डेरिवेशन से पूछे गए, यानी कि कितने मार्क्स वो कवर करते हैं, कितने मार्क्स के न्यूमेरिकल पूछे गए, कितने मार्क्स के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे गए, किस चैप्टर का वेटेज ज्यादा है, कौन से इजी और कौन से हार्ड चैप्टर होने वाले हैं, कहां कहां से 1 2 3 4 5 नंबर के क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। काफी जो है ज्यादा मैंने इसके अंदर टाइम इन्वेस्ट किया है इस चीजों को समझने के लिए और आपको समझाने के लिए। तो मैं आपसे कहूंगा कि बस आप मुझे अपने 10 मिनट देंगे तो आपको पूरा एक आइडिया लग जाएगा कि एक्चुअल में सैंपल पेपर आखिरकार कैसा है और बोर्ड के लिए हमें कैसी तैयारी करनी चाहिए। देखो भाई, अगर आप अपनी पढ़ाई को लेकर के सीरियस हैं तो मेरी बात को जरूर से सुनेंगे। मैं भी चाहता तो नॉर्मल ऐसे बातें बना करके आपको समझा सकता था कि पेपर कैसा है, लेकिन मैंने इसमें पूरा एक्चुअल में पेपर को पढ़ा, समझा और कितने कितने मार्क्स के जो क्वेश्चन पूछे गए उनको कहां कहां से लिया गया वो सब कुछ मैंने टाइम देकर के इसको निकाला है। इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि 10 मिनट पूरा इस वीडियो को जरूर से देखिए। जब हम, जब हम पूरे सैंपल पेपर को अच्छे से पढ़ते हैं और समझते हैं कि भाई जो पैटर्न है वो तो पिछले साल का ही है, इस पैटर्न में कोई भी चेंज नहीं है। जैसे बच्चे कह रहे हैं सर 50% 60% क्वेश्चन एमसीक्यू होंगे, ऐसे होंगे वैसे होंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर जो वेटेज है क्वेश्चंस का वो किस प्रकार से रखा गया है, तो सबसे पहले आप ये समझ लो सेक्शन ए जिसमें 12 एमसीक्यू होंगे, 4 असर्शन रीजन, 16 नंबर का हो गया। इसके बाद दो दो नंबर के जो है आपके 5 क्वेश्चन 10 नंबर का बी सेक्शन हो गया, तीन तीन नंबर के 7 क्वेश्चन 21 नंबर का सी सेक्शन हो गया, 4 नंबर के 2 क्वेश्चन जो कि केस स्टडी से हैं तो आपका 8 नंबर का ये सेक्शन हो गया, 5 5 नंबर के 3 क्वेश्चन 15 नंबर, इस प्रकार से टोटल 70 नंबर हो जाते हैं। तो मैं आपको यहां पर यह बताने वाला हूं अभी किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, कितना मार्क्स वो कवर करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप Physics में सच में बहुत अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो अभी आपके पास वो समय नहीं है कि आपके पास जो भी मोटी बुक है आप उससे प्रैक्टिस करें। आपके पास अब जो समय है वो है कि आप ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करें जिनको प्रैक्टिस करके सच में आप Physics में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और जैसा ये सैंपल पेपर आया है उसको लेकर के अगर मैं ध्यान में रख, अगर मैं आपसे कहूं तो हमारी जो Physics की बुक है, हमारी जो Physics की बुक है, ये बुक आपके लिए बेस्ट होने वाली है, क्योंकि इस बुक के अंदर हमने एज it is वैसे ही क्वेश्चंस रखे हैं जो कि आपके इस Physics के सैंपल पेपर में पूछे गए हैं। तो ये है हमारी एडुकार्ट की Physics क्वेश्चन बैंक। ये एकदम कॉम्पैक्ट सी है, इसके अंदर आपको थ्योरी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सब कुछ माइंड मैप वगैरह सब मिल जाएगा। अगर आप इसको प्रैक्टिस करते हैं तो आप पाएंगे Physics में आपका सच में बहुत इंप्रूवमेंट हुआ है। और भाई जो बच्चे ऑलरेडी ले भी चुके हैं, मैं कहूंगा आपसे आप इसको रखे रखे इसका अचार मत डालना, आप इसको प्रैक्टिस करो, क्योंकि आप अगर इसके सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी Physics में जो, जो भी गड़बड़ चल रही है ना, उसमें बहुत ज्यादा सुधार होने वाला है। तो इस, इस बुक को परचेज करने की जो लिंक है ये हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में इसकी लिंक आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आप अभी इसको ऑर्डर करके जरूर से प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो। आप ये पाएंगे कि पेपर चाहे जैसा भी आए, लेकिन इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के बाद आपका जो मस्तिष्क है, आपका जो दिमाग है, वो उन क्वेश्चंस में काम करने लगेगा। इसके साथ-साथ अगर आप मेरी पर्सनल मेंटोरशिप, पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं Physics में बहुत अच्छा परफॉर्म करने के लिए, तो कल से हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारे अपने विनर्स बैच में रे ऑप्टिक्स, यानी कि आधी से ज्यादा Physics अभी बची हुई है, आधी Physics कल से रे ऑप्टिक्स स्टार्ट हो जाएगा। एक एक धागा हम जो है Physics का खोल देंगे। डेली लेक्चर्स यहां पर हो रहे हैं और सब कुछ, इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए जा रहे हैं, शायद आपको किसी ऑनलाइन बैच में इतने क्वेश्चन एक सिंगल टीचर द्वारा नहीं कराए जाएंगे। तो मैं आपसे यहां पर यह कह रहा हूं कि आप कल से इस विनर्स बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। विनर्स बैच प्लस जो है आपका हमारी जो बुक है, दोनों मिला देंगे तो आप Physics के पेपर में पक्का तबाही मचाने वाले हैं। दोनों की जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। कल से ही बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, आप जरूर से अभी इसमें एनरोल करके अपनी Physics में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। एक विजिबल चेंज आप अपनी Physics में देखोगे, ये बात मैं आपसे लिख करके कह सकता हूं। जो बच्चे एनरोल हो भी गए हैं उनसे भी कहूंगा कि आप डेली लेक्चर्स लीजिए, आपको Physics में एक नया एहसास, नए, नया इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। बस इतना ही मैं कहना चाहता हूं। तो बुक की और, अ, ऐप की जो लिंक है वो दोनों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, है ना। आज से आप अच्छे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारी जो बुक है उसको अभी अभी ऑर्डर करें, अभी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें। देखो सबसे पहले मैं बात करूंगा कहां कहां से कितने क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि चैप्टर नंबर वन से आपको एक नंबर का एक क्वेश्चन और तीन नंबर का एक क्वेश्चन मिलाकर के चार नंबर का ये चैप्टर हो जाता है। चैप्टर टू से भी चार नंबर एक क्वेश्चन, इन दोनों में से मैं कहूंगा कि ये तीन तीन नंबर के जो है ये डेरिवेशन पूछे गए हैं। चैप्टर थ्री से आप देख रहे हो कि यहां पर ये एक नंबर का क्वेश्चन, एक नंबर का क्वेश्चन, पांच नंबर में एक पार्ट आपका ओम्स लॉ वाला क्वेश्चन पूछा गया है, मतलब पांच नंबर में एक न्यूमेरिकल और एक आपका जो है डेरिवेशन टाइप में पूछा गया है। चार, तो आप ये देख पा रहे हो ये सात नंबर का हो जाता है। चैप्टर फोर में से अगर मैं बात करूं तो भाई काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार लगा दिया है, ग्यारह नंबर का वेटेज है इसका, काफी ज्यादा ये पोर्शन कवर कर रहा है। चैप्टर फाइव में से बस एक नंबर का क्वेश्चन पूछा गया। चैप्टर सिक्स में से मुझे कुछ देखने को नहीं मिला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में से, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि फाइनल में भी नहीं आएगा, है ना। चैप्टर सिक्स सेवन एक ही यूनिट होती है तो कॉन्सेप्ट लग जाते हैं दोनों के बीच बीच में। तो चैप्टर सेवन में से सात नंबर का क्वेश्चन पूछा गया।
क्वेश्चन पूछे गए सात नंबर के, एक एक और पांच नंबर का ये पार्ट था जिसमें ट्रांसफार्मर भी पूछा गया। इसके अलावा चैप्टर एट से दो नंबर के क्वेश्चन पूछे गए, लेकिन ये ये ऐसे क्वेश्चन थे, एक तो डिस्प्लेसमेंट करंट का न्यूमेरिकल आ गया और एक चार पॉइंट दे दिए भाई आपको मैचिंग मिलाने के लिए, अगर एक पॉइंट भी नहीं आता तो चैप्टर एट में आपका धुआं उड़ जाएगा। चैप्टर नाइन की अगर मैं बात करूं तो ये थर्टीन मार्क्स तेरह नंबर का पूछा गया, इसमें सब न्यूमेरिकल भी पूछा गया, यहाँ पे आपको conceptual question, fact based question सब पूछा गया। चैप्टर टेन वेव ऑप्टिक्स बस तीन नंबर की रही। चैप्टर इलेवन में से सात नंबर का वेटेज काफी ज्यादा पूछ लिया गया। चैप्टर ट्वेल्व में से एक नंबर का बस आया। इसके अलावा चैप्टर थर्टीन में से चार नंबर का पूछा गया। चैप्टर फोर्टीन में से आपसे यहां पर सात नंबर का ये कंटेंट यानी क्वेश्चंस कवर किए गए। तो अब मैं आपको यहां पर बताता हूं कि आप ये देख लीजिए इसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद कि भाई किस चैप्टर का वेटेज कितना कितना रहा, मैक्सिमम वेटेज किन चैप्टर्स का रहा है। आप एक बार फिर से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अगर आप यहां पर पाएंगे तो देखेंगे चैप्टर नाइन जो है वो तेरह नंबर के साथ मैक्सिमम वेटेज पर है। इसके लिए भाई तालियां बजनी चाहिए रे ऑप्टिक्स के लिए, जोरदार तालियां कि रे ऑप्टिक्स जो है तेरह नंबर के साथ विजेता रहा और ये रहना भी था, बड़ा चैप्टर है, हाँ धुआं उड़ा देता है। और कल से हम विनर्स बैच में स्टार्ट कर रहे हैं, आप Enroll कर सकते हैं, यूट्यूब पर भी वीडियोस आएंगी। लेकिन अगर आप टुकड़ों में डेली रूटीन के साथ, डिसिप्लिन के साथ पढ़ना चाहते हो तो आप हमारे बैच के अंदर आ सकते हैं। अच्छा, इसके बाद चैप्टर फोर की अगर मैं बात करूं तो चैप्टर फोर से ग्यारह नंबर का पूछा गया, काफी ज्यादा जो है इसमें पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इसके बाद ये जो चार चैप्टर हैं वो आपके सात सात नंबर के पूछे गए। तो अगर मैं कुल मिलाकर के देखूं तेरह ग्यारह चौबीस, चौबीस सात इकतीस, इकतीस अड़तीस, अड़तीस सात पैंतालीस और सात यहां पर बावन, फिफ्टी टू मार्क्स जो है ये कवर कर रहा है। 52 मार्क्स समझ रहे हो, लगभग ये आपकी जो है 70% जो Physics है, 70 टू 75% Physics कवर कर रहे हैं। कितने चैप्टर? बस 6 चैप्टर। तो अगर कोई बच्चा सिर्फ 6 चैप्टर निपटा लेता है, टोटल 6 चैप्टर्स यदि कोई खत्म कर लेता है, तो ये समझ लो, लो कि वो पास से बहुत आगे निकल जाएगा, है ना। अगर आपको डर लग रहा है तो 6 चैप्टर Physics के एक साइड और बाकी छह, बाकी 8 चैप्टर Physics के एक साइड, यानी कि 6 चैप्टर में से 52 मार्क्स कवर हो रहे हैं और बाकी 8 चैप्टर से आपके 18 नंबर कवर हो रहे हैं। तो अब आप सोच लो कि कितना ज्यादा जो रोल होने वाला है वो प्लानिंग का होने वाला है, कितना ज्यादा रोल है वो सही डायरेक्शन में, सही दिशा में मेहनत करने वाला हो रहा है, है ना। तो आपको जरूरी है कि आप सही डायरेक्शन में मेहनत करें। अब सर आप मुझे ये भी बता दो कि कितने क्वेश्चन फैक्ट बेस्ड पूछे गए और मुझे कैसे पढ़ना चाहिए। देखो, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन यानी कि एज it is, आपको कोई रटना वाला मैं बात कहूंगा, कोई ऐसी चीज जो जिसमें कोई दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। जैसे आपसे कह दिया गया कि भाई इक्वेटोरियल पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होता है, आपसे कह दिया गया कि भाई इन दोनों चार्जेस का रेशियो कितना होने वाला है, जिसमें आपको कोई दिमाग नहीं लगाना, पंद्रह नंबर के एज it is question. यानी कोई बच्चा रेगुलर क्लासेस ले रहा है, चाहे वो ऑफलाइन में, चाहे वो यूट्यूब पर, चाहे वो ऑनलाइन में, तो वो पंद्रह नंबर के ये क्वेश्चंस एकदम सही कर सकता है, इसमें जरा भी दिमाग नहीं लगाना। डेरिवेशन की बात करूं, 11 नंबर के डेरिवेशन पूछे गए, लेकिन उसमें से एक डेरिवेशन ऐसा भी पूछा गया जिसमें थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा। तीन, एक, एक जो है फर्स्ट चैप्टर से, एक सेकंड चैप्टर से, एक सेवन चैप्टर से पूछा गया, एक थर्ड चैप्टर से पूछा गया। न्यूमेरिकल की बात करूं भाई, बहुत बहुत ज्यादा वेटेज है न्यूमेरिकल का, यानी कि सही प्रैक्टिस, सही गाइडेंस, सही मेंटरशिप, सारी चीजें अगर आप सही दिशा में करेंगे तो आपके 30 नंबर के न्यूमेरिकल, यानी कि जो Physics में जो बच्चों का डर है वो डर सही साबित होता नजर आता है। 30 नंबर के न्यूमेरिकल जिसमें से आप ये देखेंगे, यानी कि सत, ये लगभग आपका जो 50% से 45% लगभग जो पार्ट है वो न्यूमेरिकल कवर करता है। लेकिन घबराने वाली बात नहीं है, इसमें कुछ logical based, competency based questions हैं जिसके अंदर आपको जो है छोटी वैल्यूज के साथ खेलना है, लेकिन दिमाग लगेगा भाई भरपूर, प्रैक्टिस लगेगी भरपूर। और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आपके 14 नंबर के ये इसके अंदर पूछे गए हैं, जिसमें आपको, जिसमें आपको कैलकुलेशन नहीं करनी है, जिसमें आपको अपनी जो बुद्धि है, जो मस्तिष्क है, उसका इस्तेमाल करना है। आपने कितनी प्रैक्टिस करी है वो आपके ये जो देख रहे हो आप 44 जो मार्क्स हैं ये आपके पूरी तरह से प्रैक्टिस के हैं। बाकी ये जो 26 नंबर हैं ये आपके ऐसे हैं जो आपको बस पास कराने के लिए दिए गए हैं कि आप आराम से इनसे पास हो सकते हो। ठीक है, तो अब मैं आपसे कहूं कि सर मुझे कैसे तैयारी करनी चाहिए, तो देखो मैंने आपको क्या बोला कि यदि कोई बच्चा रेगुलर नॉर्मल थोड़ा थोड़ा भी एवरेज तरह से भी पढ़ रहा है ना, तो वो इस पेपर में अगर उसने पूरी Physics करी है, कुछ नहीं छोड़ा, कुछ गलत नहीं करेगा, तो वो 26 नंबर में पास हो सकता है, क्योंकि 26 नंबर का जो पोर्शन है वो बहुत सिंपल आया है। अगर कोई बच्चा निहायती निहायती कामचोर होगा तो ही वो इसमें फेल होगा, लेकिन वो इसमें पास हो जाएगा। तो ये पेपर ऐसा नहीं है कि जिसको देखकर कोई बच्चा फेल हो जाए, क्योंकि इसके अंदर बच्चों को देख करके कवर की गई हैं चीजें। ठीक है, इसके बाद न्यूमेरिकल की बात करूं, 30 नंबर के न्यूमेरिकल हैं, ये वही बनाएगा, ये वही बनाएगा जो खूब सारी प्रैक्टिस कर लेगा, जो खूब सारे न्यूमेरिकल करेगा, है ना, जो बार बार वैरायटी ऑफ क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेगा। हाँ, अगर एक चैप्टर से आप 150-200 न्यूमेरिकल लगा रहे हो ना, और उसके बाद और आगे ना जाते हुए उन्हीं को बार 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 प्रैक्टिस कर रहे हो, उन्हीं को बार बार सेम पैटर्न बार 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 प्रैक्टिस कर रहे हो, तो आपकी बुद्धि में हर चीज ये फिट हो जाएगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी इनके अंदर नहीं आएगी। हाँ देखो, बात यह है कि पेपर बड़ा होता है तो आ, कुछ कुछ चीजें ऐसी भी होंगी जो आपको 100% ऐसी नहीं मिलेंगी जो आप एग्जैक्ट देख करके गए थे, आपको अपनी बुद्धि लगानी पड़ेगी। तो आप ऐसे क्वेश्चन को कब कर पाओगे, जब आप खुद से खूब सारी प्रैक्टिस करने वाले हो, है ना। तो प्रैक्टिस के लिए हमने आपको बता दिया है कि आपका बुक होना जरूरी है, तो आप हमारी बुक ले सकते हैं। तो देखो बार बार ये क्यों सर आप अपनी बुक, भाई आप किसी की भी ले लो, बात वो नहीं, लेकिन प्रैक्टिस तो करना है ना। ये चीज कैसी है, ये चीज वो है प्रैक्टिस वाली। तो प्रैक्टिस के लिए मैं आपको बता रहा हूं कि प्रैक्टिस आप खूब सारी करोगे तो आपको एक, मैं ये चीज आप समझ लो कि पेपर में आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे जरूर होंगे जो पहली बार आपकी नजरों के सामने आए होंगे इस Sample Paper में भी। तो कैसे करोगे भाई, तो जितनी आप प्रैक्टिस कर लोगे ना, उतने ज्यादा आपका दिमाग काम करने लग जाएगा। तो मैं ऐसा बोलूंगा 26 नंबर के क्वेश्चन तो ये सारे बच्चे बना सकते हैं, बाकी ये जो 44 नंबर में जितनी ज्यादा आपकी प्रैक्टिस उतना ज्यादा आप स्कोर कर पाएंगे। तो मैं इसको बोलूंगा भाई ये एवरेज है, कोई ऐसा पेपर नहीं है जो बहुत ज्यादा डरावना है। हाँ, इन 44 नंबर के क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चंस आपको परेशान भी कर सकते हैं, कहीं-कहीं आपका लॉजिक फेल भी हो सकता है। तो समय के साथ जितनी प्रैक्टिस आप करोगे उतना बढ़िया आपका हो जाएगा, है ना। तो ये मैं कहूंगा एवरेज सैंपल पेपर है, लेकिन मैं कहूंगा कि जो जो एक्चुअल पेपर है वो इससे भी ज्यादा हार्ड होने वाला है, क्योंकि कभी-कभी हम ऐसा देख लेते हैं कि भाई जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, या कभी-कभी हम ऐसा देख लेते हैं कि 26 नंबर का जो पेपर आपको पास कराने के लिए दिया वो कहो 10 नंबर का ही आए, तब आप क्या करोगे। बाकी और जो है 16 नंबर बढ़ा दिए, 60 नंबर के जो है बढ़िया भारी भरकम सा टॉपिक आपको दे दिया। तो मैं कहूंगा कि अब से आप प्रॉपर सिंसियर होकर के पढ़ाई करें, चाहे आप यूट्यूब से पढ़ें, चाहे आप ऑनलाइन पढ़ें, चाहे आप अपनी ऑफलाइन कोचिंग में पढ़ें, रेगुलर टेस्ट वगैरह भाई सभी बच्चे दें, क्योंकि जितने ज़्यादा आप टेस्ट दोगे, जितने आप क्वेश्चंस लगाओगे, उतनी ज़्यादा आपके जो स्कोरिंग है वो अच्छी हो जाएगी। जो टीचर्स कह रहे हैं आपसे क्लास में, स्कूल में, यूट्यूब पर, ऑनलाइन, आप उनकी बात मानें और अच्छे से पढ़ाई लिखाई करें। देखो, कामचोरी कभी भी एक सफलता का मैं कहूंगा मंत्र है, वो नहीं हो सकता। आपको खुद को घिसना पड़ेगा, जितना आप घिसेंगे उतना ज्यादा आप चमकेंगे, क्योंकि आप एक हीरा हैं बच्चों, हीरा हैं, है ना। तो आपको ये चीज समझनी है कि आपको खुद को ग्राइंड करना ही पड़ेगा। हाँ, क्योंकि आप किसी को ब्लेम नहीं दे सकते हो, आप खुद की प्रैक्टिस से इसको इंप्रूव कर सकते हो। और घबराने की बात नहीं है बच्चों, अभी जो समय है वो आपके पास पर्याप्त है। आप अभी से, चाहे मेरे साथ, चाहे अपने टीचर के साथ, या आप जहां से पढ़ रहे हो, चाहे सेल्फ स्टडी के साथ, अच्छे से पढ़ाई लिखाई करो, अच्छे से मेहनत करो। बहुत समय हमारे पास, अच्छे से निपटा देंगे, घबराने की जरूरत नहीं है बच्चों, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको एक आइडिया लग गया होगा और यहां से आपके पास डेटा भी कलेक्ट हो गया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आप कमेंट करोगे तो डिटेल्ड, अ, जो इसका सॉल्यूशन है वो भी मैं जल्दी ही लेकर के आऊंगा, आपके कमेंट का इंतजार।